दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jays the news. Maharashtra में शिवसेना के सांसद Sanjay raut और साथ में ही उनकी वाइफ varsha raut को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। आप सबको पता ही होगा, कुछ दिनों पहले सेंट्रल एजेंसी ईडी के द्वारा एक बड़ी कार्रवाई की गई थी और Sanjay raut की वाइफ, वाइफ के नाम पे जो प्रॉपर्टीज थी उसको जब्त कर लिया गया था। जैसे ही ईडी की टीम द्वारा ये कार्रवाई की गई, इस पर काफ़ी ज़्यादा बवाल भी मचा और इसमें ये अपडेट दी गई थी कि Sanjay raut के जो फ्रेंड है प्रवीण राउत, जिनको ईडी की टीम ने कुछ टाइम पहले गिरफ्तार किया है ग्यारह सौ करोड़ रुपए घो-, घो-, ग्यारह सौ करोड़ रुपए के घोटाले के आरोप में, उसी केस में ये क-, इनका कनेक्शन सामने आया था, जिसकी वजह से ईडी की टीम ने कार्रवाई करते हुए इनकी प्रॉपर्टीज को जब्त की थी। उसके बाद लगातार लोगों द्वारा सवाल उठाए जा रहे थे कि जल्द से जल्द Sanjay raut और उनकी वाइफ को पूछताछ के लिए ईडी ऑफिस में बुलाना चाहिए, उनको समन करना चाहिए, लेकिन ईडी के द्वारा अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं किया गया है। अब इन सब चीज़ों को देखते हुए ट्विटर पर लोगों के द्वारा डिमांड बढ़ चुकी है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, लगातार लोगों द्वारा सवाल उठाए जा रहे हैं कि आखिरकार अनिल देशमुख, जिनको सौ करोड़ रुपए, सौ करोड़ रुपए घोटाले के, करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है, जबकि वो गृह मंत्री थे, साथ में ही नवाब में ही नवाब मलिक, जिनका जो है मनी लॉन्ड्रिंग केस में और साथ में ही दाऊद इब्राहिम के साथ में कनेक्शन को लेकर इनकी भी ईडी की टीम के द्वारा गिरफ्तारी हुई है। लेकिन आखिरकार Sanjay raut और उनकी वाइफ varsha raut को अभी तक ईडी की टीम के द्वारा समन क्यों जारी नहीं किया गया, इस पर भी लोग सवाल उठा रहे हैं और लगातार लोगों द्वारा डिमांड की जा रही है कि इनको जल्द से जल्द पूछताछ के लिए बुलाना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी अभी होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। उसके साथ में ही आपको बता दूं कि काफ़ी लोग ऐसे भी हैं ट्विटर पे जहां पर ये भी बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि Sanjay raut और बीजेपी के बीच में जो भी चल रहा है उसको Sanjay raut और बीजेपी के बीच में ही रहने देना चाहिए, यहां पर Sanjay raut की वाइफ varsha raut को नहीं घसीटना चाहिए। मतलब कि varsha raut के ऊपर जो कार्रवाई की गई है, उनकी प्रॉपर्टी को जो जब्त किया गया है, ये पूरी तरह से गलत है। ऐसे भी कुछ लोग हैं जो कि ट्विटर पे इस तरह का ट्वीट करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन जो भी हो, अभी जो है एक बार फिर से Sanjay raut और उनकी वाइफ varsha raut को लेकर लोगों के द्वारा सोशल मीडिया पर आवाज़ उठाना स्टार्ट कर दिया गया है, जहां पर उनके द्वारा बोला गया है कि जब अनिल देशमुख और नवाब मलिक को गिरफ्तार किया जा सकता है मनी लॉन्ड्रिंग केस में, तो आखिरकार यहां पर तो ग्यारह सौ करोड़ रुपए का घोटाला किया गया है और इस केस में इनका नाम सामने आया है, तो आखिरकार क्यों जो है ईडी अभी तक ना कि Sanjay raut और ना ही उनकी वाइफ varsha raut को समन भेज रही है, आखिरकार इसके पीछे का रीजन क्या है। जो भी हो, लेकिन अभी जो है Sanjay raut और उनकी वाइफ की गिरफ्तारी को लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है। लगातार सोशल मीडिया पे लोगों द्वारा सवाल उठाए जा रहे हैं। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।